नमस्कार, मैं अयाज। आज नगर निकाय चुनाव का परिणाम घोषित हो गया है। Gopalganj में चार नगर निकाय यानी एक नगर पंचायत भी है। चुनाव हुआ था अट्ठारह को और आज जो है परिणाम आ गया है। परिणाम इस तरह से है कि Gopalganj जो है, जो नगर निकाय है, उसमें हरेंद्र चौधरी ने जीत दर्ज की है, जिनका कुल मत छियासी सौ बीस प्राप्त हुआ है और उन्होंने आज़ाद शत्रु को हराया है। यानी आज़ाद शत्रु का इक्यावन सौ पंद्रह मत प्राप्त हुआ है, जो कि पैंतीस सौ पाँच मत से हरेंद्र चौधरी दूसरी बार जीत दर्ज कर लिए हैं। उसी तरह से बरौली की बात करें तो बरौली में सीमा देवी अड़तीस सौ चालीस मत लाई हैं, पाँच सौ सत्रह मत से उनकी जीत हुई है और उन्होंने चंपा देवी को हराया है, यानी चंपा देवी को तैंतीस सौ तेईस मत कुल प्राप्त हुए हैं। उसी तरह से मीरगंज में अनीता देवी अड़तीस सौ छियालीस मत प्राप्त करके उन्होंने चार सौ दो मत से मुन्नी देवी को हरा दिया है, यानी मुन्नी देवी को चौंतीस सौ चौवालीस मत पूरे प्राप्त हुए हैं। उसी तरह से कटिया नगर पंचायत की बात करें तो राजेश कुमार राय छत्तीस सौ चौंतीस मत प्राप्त किए हैं और पाँच सौ तिरसठ मत से उन्होंने रघुनाथ शाह से जीत दर्ज की है। रघुनाथ शाह का तीन हजार इकहत्तर मत प्राप्त हुआ है। ऐसे में राजेश कुमार पांचवी बार कटिया नगर पंचायत से सभापति बने हैं। अब बात कर लेते हैं Gopalganj की। तो Gopalganj में कुल 25 प्रत्याशी जो मुख्य पार्षद है उसके लिए लड़ रहे थे, जिसमें आजाद शत्रु जो है इक्यावन सौ पंद्रह मत प्राप्त किए, कृष्णकांत गुप्ता पंद्रह सौ सतहत्तर मत प्राप्त किए, वैसे ही चेतन कुमार अट्ठारह सौ बयालीस मत प्राप्त किए, जैकी तिवारी को तीन सौ इकतीस मत आया, ताहिर हुसैन को छह सौ बारह मत, दीपक कुमार को चार सौ तैंतीस मत, देवेंद्र प्रसाद सिंह को नौ सौ पैंतीस मत, धर्मेंद्र दुबे को चार सौ सोलह मत, नारद मांझी को एक सौ बासठ मत प्राप्त हुआ। उसी तरह से पंकज सिंह राणा उनको छब्बीस सौ छब्बीस मत प्राप्त हुआ है, प्रकाश लाल श्रीवास्तव को छह सौ अट्ठावन मत प्राप्त हुआ है, फुलदेव प्रसाद को एक सौ तिहत्तर मत प्राप्त हुआ है। उसी तरह से मनोज सिंह को चार सौ छियानवे मत प्राप्त हुआ है। मोहित कुमार पटेल भी चुनावी मैदान में थे, उनको छह सौ इकहत्तर मत प्राप्त हुआ है। रामाधार प्रसाद को सात सौ अस्सी मत प्राप्त हुआ है। राजीव कुमार को सात सौ बीस मत, रितु देवी को सात सौ अठहत्तर मत प्राप्त हुआ है। उसी हिसाब से वकार अहमद हालांकि चुनाव से बाहर थे, लेकिन इनको भी तीन सौ पिचासी मत प्राप्त हुआ है। विधा चौधरी को पाँच सौ बयालीस मत प्राप्त हुआ है, संजीव कुमार को चार सौ चौदह मत प्राप्त हुआ है और संजय कुमार उर्फ संजय यानी एक सौ इक्यासी मत मात्र इनको प्राप्त हुआ है। उसी तरह सत्येंद्र कुमार पटेल को दो सौ अट्ठाईस मत प्राप्त हुआ है। शहीदुल उर्फ हेलमेट मैन को ग्यारह सौ पच्चीस मत प्राप्त हुआ है। सुरेश शाह को तीन सौ चौंसठ मत प्राप्त हुआ है। हरेंद्र चौधरी जो कि विजयी रहे हैं, उनको कुल छियासी सौ बीस मत प्राप्त हुआ है। अब हम आपको जो है कटिया के जगह जो है हम आपको बरौली का भी बता देते हैं कि बरौली में किसको कितना मत प्राप्त हुआ है। आप जान लीजिए कि बरौली में असगरी खातून को चौदह सौ तिरानवे मत प्राप्त हुआ है, अफसा परवीन को 980, गुलाबो, गुलाबनो देवी को 707 मत प्राप्त हुआ है, चंपा देवी को तैंतीस सौ तेईस मत, चित्रा चित्ररेखा को ग्यारह सौ उनचास मत प्राप्त हुआ है। उसी तरह से निकी कुमारी को उन्नीस सौ सतहत्तर मत प्राप्त हुआ है। बेबी देवी को दो सौ छप्पन मत तो मंजू देवी को पंद्रह सौ सत्ताईस मत प्राप्त हुआ है। हिना जायसवाल आठ सौ सड़सठ तो शायदा खातून को तेईस सौ छिहत्तर मत प्राप्त हुआ है। उसी तरह से सीमा देवी ने अड़तीस सौ चालीस मत प्राप्त कर जीत दर्ज कर लिया है। मीरगंज की बात कर लेते हैं। मीरगंज में किसको कितना मत प्राप्त हुआ वो भी हम आपको बताते हैं। मीरगंज में अनीता देवी जो विजेता हैं अड़तीस सौ छियालीस मत प्राप्त है और उषा देवी जो कि चार सौ संतावन मत मिला है, ज्ञानती देवी जो कि 1920 मत प्राप्त की हैं, प्रियंका गुप्ता तीन सौ उनतालीस मत प्राप्त की हैं, फरजाना बानो पच्चीस सौ उनतालीस मत प्राप्त की हैं, मंजू देवी वन जो आठ सौ पंचानवे मत, मंजू देवी टू इक्कीस सौ पचास मत, मुन्नी देवी चौंतीस सौ चालीस मत प्राप्त की हैं, मोहित मोहिता कुमारी जो है सत्ताईस सौ दस मत प्राप्त की हैं, सुमन देवी दो सौ पिचासी मत प्राप्त की हैं। ऐसे में अब नगर पंचायत जो है आपको कटिया, उसका भी मैं बताता हूं कि कटिया में किसने कितना मत प्राप्त किया है। तो कटिया का जो है इस तरह से है कि अजय पासी यानी 315 मत प्राप्त किए हैं। अमरेश राय जो है 1440 मत प्राप्त किए हैं। उसी तरह से अमरेश पांडे 226 मत प्राप्त किए हैं। नागमणि चौबे 124 मत मात्र मिला है उनको। प्रमोद कुमार गुप्ता जो है उनको 206 मत मिला है। बबलू गुप्ता को मिला है 101 मत। उसी तरह से रघुनाथ शाह को तीन हज़ार इकहत्तर मत प्राप्त हुआ है। राजेश कुमार राय को छत्तीस सौ चौंतीस मत प्राप्त हुआ है, इन्होंने विजेता दर्ज कराई है। उसी तरह से एक और राजेश राय हैं, उनको जो है 106 मत प्राप्त हुआ है और श्रीराम भगत को चार सौ उन्नासी मत प्राप्त हुआ है। इस तरह से राजेश राय ने कटिया नगर पंचायत से भी जीत दर्ज कराई है और ये पूरा आंकड़ा जो है आज जो पूरा परिणाम है वो आ गया है। और इन चारों नगर पंचायतों का चुनाव 18 दिसंबर को हुआ था और दो दिन बाद यानी आज इसका परिणाम आया है और सभी जगहों पर शांतिपूर्ण मतगणना संपन्न हुआ और इस तरह से जो है गोपालगंज के नगर पंचायत के चुनाव का परिणाम रहा है। तो चलिए अब उप मुख्य पार्षद को भी हम बता लेते हैं कि कौन कहाँ से जीता है इन चारों जगहों पर। तो गोपालगंज से उप मुख्य पार्षद जो है रुखसाना परवीन जीत दर्ज की हैं, जिनका मत पूरा इक्यावन सौ आठ मत प्राप्त हुआ है। उसी तरह से हम बरौली की बात करें तो बरौली की भी आपको हम बताते हैं कि बरौली में जो है संजय कुमार उपाध्याय विजेता रहे हैं, जो कि छियालीस सौ अड़तीस मत प्राप्त किए हैं और उन्होंने उप मुख्य पार्षद पे जीत दर्ज किया है। उसी तरह से अगर मीरगंज की बात करें तो मीरगंज में धनंजय यादव विजेता रहे हैं, जो अड़सठ सौ पैंतीस मत प्राप्त किए हैं। अब नगर पंचायत जो है उस पर हम बात कर लेते हैं कटिया। कटिया में जो है उप जो नगर पंचायत के जो पार्षद है वो कौन जीता है, आप तो बता दें कि प्रियंका देवी जो है वो उप जो है मुख्य पार्षद बनी है, जिनका सैंतीस सौ पाँच मत प्राप्त हुआ है, जो कि कटिया में बनी है। तो इस प्रकार पूरा चुनाव का जो रिजल्ट है वो हमने आपको बताया। आप देख रहे हैं हमारे चैनल, तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और हमें मदद करिए कि ताकि हम आप तक अपनी खबरों को पहुंचा सके और इसको सब्सक्राइब करते हुए लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिए।